अपने घर को और फैमिली को समालना कोई आसान काम नहीं होता है वक्त के साथ साथ हम बहुत सारी चीजे सीखते हैं ऐसे ही बहुत सारी चीजे हैं जो मैं भी सीखी हूँ वही मैं आप लोगों के साथ वीडियो में शेयर करने की कोशिस करती हूँ शायद आप लोगों के लिए useful होती होगी, आप लोगों को भी पसंद आती होगी तो ऐसे ही कुछ tips हैं जो आज मैं इस वीडियो में share करूंगी I hope आप लोगों को वीडियो useful लगेगी, पसंद आएगी So Hello and Namaste दोस्तो मैं हूँ Anita, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पे तो चलिए देखते हैं वो कौन से ideas हैं हम सभी के घरों में इस तरह के tiffin तो जरूर होंगे जैसे कि यहाँ पे यह glass के tiffin है और उसमें इस तरह के plastic की lid होती है और उसमें इस तरह के silicon की rubber होते हैं तो यह rubber बहुत ही time से use करते करते इस तरह से घंदे हो जाते हैं यह मेरे husband के tiffin है वो अभी दो साल से work from home ही कर रहे हैं तो यह tiffin यूज ही नहीं हो रहा है ऐसे ही रखा हुआ था तो काफी दिन के बाद जब इसे मैंने निकाला मुझे कुछ जरूरत पड़ी तो इसमें देखिए कितनी गंदगी बैठ गई है सिलिकॉन के जो यह rubber है इसमें काफी सारा इसमें गंदगी बैठ गई है और एक fungus जैसा हो गया जो की बिल्कुल hygiene नहीं है अगर इसमें हम कुछ भी रखूंगी और उसे यूज करूंगी तो बिल्कुल health के लिए अच्छा नहीं होगा तो इसे clean करने के लिए मैं यहां पे क्या करने वाली हूँ यहां पे मैंने एक बाउल ले लिया है और उसमें इस तरह से एकदम खौलता हुआ गरम पानी ले ले रही हूँ और फिर उसमें थोड़ा सा मैं यहां पे diswash gel डाल रही हूँ और उसमें इस तरह से जो भी मैंने ये lid के rubber को निकाला है और lid को दोनों को मैं इसमें भिगा के रख दूँगी 10-15 मिनट इसे इसमें रहने दूँगी उसके बाद देखिए 10-15 मिनट के बाद ही बिल्कुल इसमें हमें मेहनत करने की जरूद नहीं है जो lid है उसमें से automatically जो भी गंदगी थी वो निकल गया है फिर भी यहाँ पे मैंने एक पुराना सा brush ले लिया है और उससे इस तरह से clean कर ले रही हूँ तो बहुत ही आराम से देखिए lid इस तरह से साफ हो चुका है उसी के साथ आप देख सकते हैं जो यह silicone के rubber थे यह भी काफी हद तक clean हो गया है automatic ही उसमें से गंदगी निकल गई है पानी में भीगाने के बाद लेकिन इसे थोड़ा सा और brush से इस तरह से घिस दे रही हूँ साफ कर दे रही हूँ तो इस तरह से करने के बाद आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से rubber और lid clean हो चुका है next tip है कि जो इस तरह के mix hub या organo के bottle आते हैं उसे मैं reuse करती हूँ इस तरह से उसमें कुछ भी powder रखने के लिए तो इसके लिए यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे यह भुना हुआ जीरा का powder बनाया था तो उसे रखने जा रही हूँ लेकिन उसे जब इस तरह से हम रखने जाते हैं तो इस bottle का जो मूँ होता है वो बहुत ही छोटा होता है चम्मत से जब डालने जाते हैं तो बिल्कुल उसमें वो जाता नहीं है बिल्कुल ही मतलब जाने का चांस नहीं होता है गिरने लगता है तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं इस तरह से आप कोई भी मोटा सा कागच का तुकड़ा ले ले और उसे इस तरह से रोल करके बॉटल के मुँपे इस तरह से लगा दे और लगा के फिर आप जो भी पौडर उसमें डालना चाहें तो आराम से डाल सकते हैं तो देखिए यहाँ पे मैं अब यहाँ पे भुना हुआ जीरा का पौडर इसमें फिल कर रही हूँ तो बहुत ही आसानी से अब इसमें यह चला जा रहा है बिल्कुल ही गिरने का चांस नहीं होता है तो इस तरह से हम थोड़ा अगर आइडिया लगाएं तो बहुत ही आसानी से हमारे काम को कर सकते हैं तो देखिए बहुत अच्छी तरह से इसमें मैंने फिल कर दिया है और मेरा भुना हुआ जीरा का पाउडर रेडी हो गया है नेक्स टिप है कि इस तरह से जब भी मेरा टूथपेस खतम होता है तो मैं इस पैकेट को फेकती नहीं हूँ इसमें जो थोड़ा बहुत टूथपेस रह जाता है उसे भी मैं यूज करती हूँ तो इस तरह से मैं उसके मूग की तरफ इस तरह से कट कर लेती हूँ और उसमें आप देखेंगे कि इधर ढकन के तरफ बहुत सारा toothpaste उसमें बच जाता है जमा रहता है तो उसे मैं use करती हूँ इस तरह से कोई भी पुराना toothbrush ले लेती हूँ और उसमें इस तरह से लगाके जो भी मेरे गंदे हुए switchboard रहते हैं वहाँ पर मैं उसे clean करने के लिए इस toothpaste का use करती हूँ इस तरह से आपकी कोई भी switchboard कितने भी गंदे हुए रहें अगर आप इस तरह से जो भी toothpaste होता है उसे आप use करेंगे तो देखेंगे बहुत ही अच्छे से clean हो जाता है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह मेरे kitchen का switchboard है यह बहुत जादा गंदा नहीं हुआ है क्योंकि इसे मैं 2-3 हफते पर clean करती रहती हूँ फिर भी यहाँ पर थोड़ी बहुत गंदेगी है तो उसे मैं clean करने के लिए इस toothpaste का use कर रही हूँ तो इस तरह से brush में लगाके इसे म रगणने के बाद आप देखेंगे कि बहुत अच्छे से clean हो जाता है क्योंकि switchboards white color में होता है तो जब इस तरह से toothpaste से हम उसे clean करते हैं तो बहुत ही अच्छा सा shine आने लगता है और कुछ भी उसमें oil की जो भी layer bed जाते हैं switchboards पे वो पूरे अच्छी तरह से निकल जाते हैं फिर मैं उसे dry कपड़े से इस तरह से clean कर लेती हूँ तो इसी तरह से जो भी मेरे switchboards गंदे हुए रहते हैं तो वहाँ पे मैं ये बचे हुए toothpaste को use करके फिर ही मैं इसे फेकती हूँ इस तरह की आवाज हम सभी के घरों में दर्वाजों से या wardrobe से या kitchen में modular kitchen के जो door होते हैं उसमें से आती रहती हैं और ये आवाज थोड़ी irritating होती है तो इसके लिए मैं क्या करती हूँ इस तरह की जो हिंजेस होते हैं वो dry हो जाते हैं इसमें जो oiling या greasing होती है वो खतम हो जाते हैं तो इस तरह की आवाज आती है तो उसके लिए होता है कि हम coconut oil डास देते हैं या फिर machine की oil जो swing machine की oil होती है उसे यूज़ कर लेते हैं अगर उस तरह की machine की oil हमारे घर में ना हो तो इस तरह से मैं यहाँ पे जो भी मेरे hair के conditioner होते हैं मैं उसका भी यूज़ करती हूँ इस तरह के conditioner को मैं लेके इसके hinges पे इस तरह से लगा देती हूँ और आप देखेंगे कि लगाते ही तुरंत ही एक minute में ही वो instant work करता है तो देखिए बिल्कुल अब आवाज आना बंद हो गया है तो आप भी इस idea को एक बाद जरू ट्राई करना घर को well maintain और organize रखने के लिए organizer भी बहुत बड़ा role play करता है तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरह के organizer खरीदे थे तो उसमें से एक organizer ये पड़ा हुआ था तो इसे मैं अब use करने वाली हूँ बहुत ही अच्छा organizer है मुझे बहुत useful लगा तो इस तरह से ये fold हो जाता है जब आपको इसका use ना हो तो इसे मैंने इस तरह से खोल लिया है और इसे मैं फिर use करती हूँ इसमें जो भी मेरे इस तरह से कुछ भी जो extra चीजे होती हैं जो कभी कबार use होती हैं जैसे कि अच्छा में decoration के लिए use करती हूँ उसे इसमें रख देती हूँ और जो भी extra ये table runner है उसे भी इसमें organize कर देती हूँ साथ ही जो छोटे वाले pillows होते हैं extra जो धूल के रखे रहते हैं उसे भी इसमें organize करके रख देती हूँ तो इस तरह से ये सब चीजे जो extra होती हैं जो धो जोने के बाद रखने के लिए लगती हैं एक हम लगा के रखते हैं तो उसे मैं इसमें इस तरह से organize कर देती हूँ उसी के साथ फिर यहां पे जो भी bed sheets होते हैं मैं उसे इस तरह से fold करती हूँ कि एक साथ ही सब fold करने पे एक ही size में रहें तो जहां भी रखे तो बहुत अच पिलो रहते हैं तो मुझे यहां वहां ढूंड़ना नहीं पड़ता है जब भी bed sheet change करना होता है तो साथ में ही pillow cover भी मिल जाते हैं तो इस तरह से मैं सभी bed sheet को एक साथ ही इस तरह से organize करती हूँ fold करती हूँ एक ही size में कि जहां भी रखे तो वह section बिखरा हुआ नहीं लड़ हैं तो इस तरह से जब हम चीजों को अच्छे से organize करके रखते हैं तो चोटी सी चोटी जगा में भी चीजे बहुत अच्छे से organize हो जाते हैं और देखने में भी अच्छा लगता है तो फ्रेंड ये था मेरा आज का वीडियो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो आप लोगों के लिए useful रही हो तो प्लीज वीडियो को like share करना और अगर आप मेरे चैनल पर first time visit कर रहे हैं तो प्लीज चैनल को जरूर subscribe कर लेना और साथ ही बेल का भी बटन जरूर प्रेस करना कि मेरी आने वाली new वीडियो के updates आप तक मिलते रहें तो मिलते हैं फिर new झाली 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